दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। आज हम बात करने वाले clop g cream के बारे में। Clop G cream Zydus Cadila limited द्वारा बनाया जाता है। इसमें क्लोबेटासोन और जेंटामाइसिन कंटेंट है और इसकी मार्केट प्राइस लगभग पच्चीस रुपए है। तो चलो इस वीडियो में जानते हैं इसके यूजेस, साइड इफेक्ट और सब कुछ। clop g cream के मुख्य इस्तेमाल। clop g cream का इस्तेमाल त्वचा पर बैक्टीरिया से होने वाले संक्रमण के इलाज में किया जाता है। clop g cream के लाभ। त्वचा पर बैक्टीरिया से होने वाले संक्रमण का इलाज। clop g cream कई दवाओं से मिलकर बना है, जिसमें इस्तेमाल से माइक्रो ऑर्गेनिज्म जैसे कि बैक्टीरिया से होने वाले त्वचा के संक्रमण के इलाज में किया जाता है। यह सूक्ष्मजीवों के कारण होने वाली इन्फेक्शन की वृद्धि को मारता है और रोकता है, जिससे संक्रमण समाप्त हो जाता है और लक्षणों से आराम मिलता है। यह खुजली, लालिमा, सूजन जैसे लक्षण पैदा करने वाले कुछ केमिकल की रिलीज को ब्लॉक करता है। इसलिए यह दवा इन्फेक्शन के कारण होने वाले सूक्ष्म सूजन से राहत दिलाता है। लक्षण ठीक होने के बाद आपको निर्धारित अवधि तक clop g cream का इस्तेमाल करना चाहिए, अन्यथा ये लक्षण वापस हो सकते हैं। फिर इन्फेक्शन का इलाज करना और भी मुश्किल हो सकता है। इस प्रकार के आधार पर यह कई हफ्ते हो सकते हैं। आपका इन्फेक्शन पूरी तरह से ठीक होने के बाद भी आपको कभी-कभी इस लक्षणों के वापस आने से रोकने के लिए इसे लगाना पड़ सकता है। clop g cream के साइड इफेक्ट। इस दवा से होने वाले अधिकांश साइड इफेक्ट में डॉक्टर की सलाह लेने की जरूरत नहीं पड़ती और नियमित रूप से इसका इस्तेमाल करने से साइड इफेक्ट अपने आप समाप्त हो जाते हैं। अगर साइड इफेक्ट बने रहते या लक्षण बिगड़ने लगते तो अपने डॉक्टर से सलाह लें। क्लॉप जी के सामान्य साइड इफेक्ट। इस्तेमाल वाली जगह पर रिएक्शन, जलन, खुजली, लालिमा, त्वचा पर पतला होना। clop g cream का इस्तेमाल कैसे करें? यह दवा केवल बाहरी इस्तेमाल के लिए, इसे डॉक्टर द्वारा बताई गई खुराक और अवधि के अनुसार ही इस्तेमाल करें। इस्तेमाल करने से पहले लेबल की जांच कर ले। प्रभावित हिस्से को साफ करें और सूखने के बाद वह क्रीम लगाए। इसे लगाने के बाद अपने हाथों को धो ले। अगर प्रभावित हिस्सा हाथ पर ही है तो ना धोए। clop g cream को यूज करने के कुछ खास टिप्स। clop g cream को अपना असर दिखाने में कई हफ्ते लग सकते हैं। डॉक्टर द्वारा दी गई सलाह के अनुसार इसका इस्तेमाल करते रहे। clop g cream लगाने से पहले त्वचा को मॉडल लीचर से धोए या सुखा ले। इससे मुहासे को प्रभावित साफ सूखी त्वचा पर एक पतली परत में लगाए। लगाए जाने पर मामूली जलन, चुभन या खुजली का कारण बन सकता है। अगर यह परेशानी जल्दी खत्म नहीं होती तो अपने डॉक्टर से संपर्क करें। अपनी आंख, नाक या मुंह से संपर्क से बचें। अगर गलती से इन जगहों पर क्रीम लग जाए तो पानी से धो ले। इन्फेक्टेड क्षेत्रों को छूने या खुजलाने की सलाह नहीं दी जाती है क्योंकि इस, इससे स्थिति और भी खराब हो सकती है। ये जानकारी आपको कैसी लगी दोस्तों? अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। अंत तक देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों।